हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, TATA MOTORS के दिसंबर के सेल्स नंबर आते देखने को मिल रही है। आज है 1 जनवरी, आपको पता है कि हर महीने की 1 तारीख को लास्ट जो मंथ रहता है उसके सेल्स के नंबर आते हैं। तो TATA MOTORS के सेल्स के नंबर किस प्रकार से देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, क्या पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है, क्या क्वार्टर थर्ड का अपडेट आ रहा है, ये सब हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपने देना दोस्तों चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं बीएसई की साइट पर से पीडीएफ डाउनलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, TATA MOTORS का जो ऑफिशियली पीडीएफ है वो मैंने आप लोगों के सामने लेके आ चुका हूँ। अपडेट देख लीजिए, ठीक है। साथ में यहाँ पर, अ, सब्जेक्ट में भी लिखा है TATA MOTORS sales in quarter three financial year 2022, मतलब ये पूरा एक एरिया मिला लिया है इन्होंने, ठीक है, क्योंकि क्वार्टर थर्ड के नंबर भी आने ही वाले हैं। तो नीचे आ जाते हैं और नीचे देख सकते हो यहाँ पर हम आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर हम देखा जाए तो जो TATA MOTORS के जो डोमेस्टिक सेल्स नंबर दिख रहे हैं, जो मतलब अपने देश के हैं, इंडिया के, कि इंडिया में किस प्रकार से कंपनी का सेल्स देखने को हमें मिल रहा है। तो टोटल डोमेस्टिक सेल्स देखिए दिसंबर 2021, मतलब ये जो लास्ट अभी दिसंबर गया उसमें, उसमें 66,307 यूनिट क्या हुई है दोस्तों, सेल हुई है, इतनी मतलब गाड़ी बेची गई है, ठीक है। लास्ट दिसंबर से अगर मैं बात करूं 2020 के कंपेयर में, तो वहां पर 53,430 यहां पर क्या की, की गई थी दोस्तों, गाड़ी बेची गई थी। अगर इसको परसेंटेज में कंपेयर करें तो 24% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इंक्रीज हमें देखने को मिल रहा है डाटा। मतलब ये बहुत अच्छा दोस्तों हमें क्या देखने को मिल रहा है, सिग्नल देखने को मिल रहा है। अगर इसको क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करें तो देखिए ये अभी के क्वार्टर की बात हो रही है, मतलब एक अनुमान देखने को मिल रहा है इतनी यूनिट तीनों महीने को मिला के हो रही है, ठीक है। जैसे कि अगर देखें तो जो सितंबर क्वार्टर था, सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, तीनों क्वार्टर में दोस्तों इनका कितनी गाड़ी सेल हुई है, 1,89,531 इतनी गाड़ियां सेल हुई है, ठीक है। इसके कंपैरिजन में अगर देखें 2021 का डाटा, मतलब लास्ट ईयर का, उस समय तीन महीने में कितनी गाड़ियां सेल्स हुई थी, 1,50,961, ठीक है। अब ये गाड़ियां किस दाम पे बेची गई, कैसी बेची गई, इसमें प्रॉफिट हो रहा है, इसमें लॉस हो रहा है, ये तो क्वार्टर थर्ड के नंबर में ही हमें देखने को मिलने वाला है, ठीक है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करें तो 26% यहाँ पर इंक्रीज हुई है सेल्स, ठीक है। मतलब देखा जाए, देखिए प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, ये एक अलग मैटर है क्वार्टर थर्ड के रिजल्ट में। इतनी गाड़ी बेची गई है, कुछ गाड़ी दोस्तों दाम बढ़ने के बाद भी बेची गई है, कुछ पहले भी बेची गई है, तो दोनों को कंपेयर करके हमें नंबर देखने को मिलेंगे क्वार्टर थर्ड के, जब भी TATA MOTORS पेश करेगी। एक अनुमान लगा सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा हुआ है तो रिजल्ट भी बहुत अच्छा रहने वाला है दोस्तों क्वार्टर थर्ड का, ये एक अनुमान है, ठीक है। तो इसको फोकस में रख के आप चल सकते हो, जिससे ही होगा वो तो अपडेट हम आप लोगों को करने वाले हैं। चलिए नीचे देख लेते हैं और अब दोस्तों आ जाते हैं कमर्शियल व्हीकल वाले सेगमेंट में, ठीक है। कमर्शियल व्हीकल का कितना सेगमेंट देखने को, मतलब किस प्रकार से इसका सेल्स देखने को मिल रहा है, ठीक है। सेम वही कंडीशन है, पहले यहाँ पर, अ, अ, जो क्वार्टर टू क्वार्टर है वो, ठीक है, मतलब ईयर टू ईयर मतलब, और क्वार्टर टू क्वार्टर, ठीक है। तो जो, अ, लार्ज कैप है दोस्तों, मतलब हेवी कमर्शियल व्हीकल है, ठीक है, लार्ज कैप है, ठीक है, पैसेंजर कैरियर है, ठीक है, उसके बाद, अ, कार्गो एंड पिकअप है, ठीक है। तो इनकी अगर देखें सेल्स परसेंटेज में देख लेते हैं, वहां पर कंपेयर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो दोस्तों माइनस में दिख रहा है, ये थोड़ा जो हेवी है ना, हेवी वाला जो कमर्शियल व्हीकल है वो थोड़ा सा उसका सेल्स ग्रोथ कम है, लेकिन जो लार्ज वाला है कमर्शियल व्हीकल उसमें 11% की तेजी, बहुत अच्छे, ठीक है। पैसेंजर में अगर मैं बात करता हूँ 84% की तेजी, कार्गो एंड पिकअप में 2% की तेजी, और जो डोमेस्टिक लेवल पे पूरा हुआ है उसका अगर हम परसेंटेज देखें तो 4% की तेजी, मतलब अगर दोस्तों इन सबका अगर रेशियो निकाला तो यहाँ पर 4% की ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। फिर उसके बाद हो जाता है दोस्तों कमर्शियल व्हीकल का जो दो एक्सपोर्ट हुआ है, जो मतलब दोस्तों भारत देश के बाहर इन्होंने सेल्स की है, ठीक है, मतलब गाड़ियों को बाहर बेचा है, उसमें 5% का जंप है। अगर टोटल देखें तो 4% का जंप देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। यहां पर भी दोस्तों ग्रोथ बहुत अच्छा दिख रहा है, ठीक है। अगर हम क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है, तो आप देख सकते हो 15% की तेजी, 22%, 61%, 3%, और टोटल मिला के अगर देखें डोमेस्टिक तो 10%, और एक्सपोर्ट देखें तो 33% हुआ है दोस्तों सालाना तौर पे कंपेयर करने पे, ठीक है। देन उसके बाद टोटल कमर्शियल व्हीकल का जो बिजनेस है वो अगर देखें तो 12% की देखने को मिल रही है तेजी। मतलब दोस्तों देखा जाए तो दोस्तों TATA MOTORS का जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। ये नंबर देख के जो प्लानिंग कर रहे थे इन्वेस्टमेंट करने की, उनका कॉन्फिडेंस और बढ़ जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, ये आप लोगों के लिए मेन पॉइंट होगा, ऊपर ऊपर देख के मलाई खाने की मत सोचना, अंदर वो किस प्रकार से वो भी देखना। क्यों? क्योंकि दोस्तों आप लोगों को मैं बता देता हूं, ये नंबर से कुछ नहीं होने वाला। आपको पता है कि कॉट जो ऑटो सेक्टर है वो भी कितनी दिक्कत में चल रहा है। सेमीकंडक्टर अभी जिस दाम पे मिल रही थी ना, उससे 10 गुना हाई दाम पे अभी सेमीकंडक्टर मिल रहा है, ठीक है। तो जिसके कारण जो दिक्कत है वो और बढ़ते देखने को मिल सकती है। तो जो आपका प्लानिंग है ना, उसको थोड़ा संभाल के रखिएगा इन्वेस्टमेंट करने का। क्वार्टर थर्ड के नंबर देख लीजिएगा पहले किस प्रकार से आ रहे हैं, देन उसके बाद ही आपका जो प्लानिंग है उसको आगे बढ़ाइएगा। यहाँ पर दोस्तों देख के इन्वेस्टमेंट करने की बिल्कुल भी मत सोचिएगा, ठीक है। पूरा एनालिसिस करिएगा, देन उसके बाद समझ में आता है तो हाँ करिएगा, अदरवाइज उसको इग्नोर भी कर सकते हो। क्योंकि अभी नंबर कैसे आ रहे हैं, कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, ये हमें लिए बहुत अच्छी बात रहने वाली है, क्योंकि हम अभी वेट कर रहे हैं, ठीक है। बिजनेस तो अच्छा हुआ मानते हैं, लेकिन बिजनेस में प्रॉफिट कैसा हुआ ये सबसे बड़ा मैटर करता है। तो इस चीज़ को प्लीज़ ध्यान में रखिएगा इस पॉइंट को। चलिए नीचे और देख लेते हैं।
दोस्तों जो आप कंपनी का मेन बिजनेस है पैसेंजर व्हीकल से रिलेटेड, ठीक है, वो सेगमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो हमारे लिए क्या कंपनी के लिए भी है। और जिसमें से सबसे खास खास के जो शेयर होल्डर अभी फोकस कर रहे हैं ऑटो सेक्टर पे, वो किससे रिलेटेड कर रहे हैं दोस्तों, इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड, ठीक है। ये नॉर्मल, इसमें तो दोस्तों कौन सी कार आ जाएगी, ये डीजल और पेट्रोल की कार्स आ जाएगी, मतलब पैसेंजर व्हीकल्स आ जाएंगे। लेकिन इलेक्ट्रिक पैसेंजर व्हीकल जो है, ठीक है, वो किस प्रकार से देखने को मिल रहा है, मतलब नीचे वाला रो, जो नीचे वाला रो अभी इंपॉर्टेंट हो गया है। क्यों? क्योंकि ऑटो सेक्टर में इसके पीछे ही सबसे ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। तो आप देख सकते हो दिसंबर 2021, मतलब ये जो दिसंबर गया है इसमें बाईस सौ पचपन क्वांटिटी कितनी हुई, सेल हुई है बाईस सौ पचपन क्वांटिटी, ठीक है। इसको कंपेयर करते हैं लास्ट ईयर के दिसंबर से, तो वहां पर मात्र 418 क्वांटिटी सेल हुई थी, ठीक है, इतनी गाड़ी बेची गई थी। उसको अगर कंपेयर करें परसेंटेज में तो चार सौ उनचालीस परसेंट की तेजी है। कितनी? चार सौ उनचालीस परसेंट की। बहुत शानदार बिजनेस होते देखने को मिल रहा है TATA MOTORS का, ठीक है, इलेक्ट्रिक व्हीकल में, क्योंकि ये तो दोस्तों अभी इनिशियल लेवल पे चालू हुई है, धीरे धीरे करके नए वेरिएंट आ रहे हैं। इन्होंने बोला आने वाले पाँच साल में हम करीबन दस नए वेरिएंट लॉन्च करेंगे कार में, ठीक है। तो देखने को मिल रहा है क्या कि अभी तो बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है, चार सौ उनचालीस परसेंट की तेजी सालाना तौर पर कंपेयर करने पर। अब क्वार्टर टू क्वार्टर अगर कंपेयर करते हैं तो क्वार्टर टू क्वार्टर में आप देख सकते हो इस क्वार्टर में, ठीक है, पाँच हज़ार पाँच सौ बानवे करोड़ की यहाँ पर सेल्स हुई है, सॉरी करोड़ नहीं दोस्तों, पाँच हज़ार पाँच सौ बानवे क्वांटिटी सेल हुई है तीन महीने के अंदर अंदर, अक्टूबर नवंबर और दिसंबर में, ठीक है। लास्ट अक्टूबर नवंबर और दिसंबर लास्ट ईयर में कितनी हुई थी, बारह सौ छप्पन, बारह सौ छप्पन। तो इसको अगर कंपेयर करें, कंपेयर करने में परसेंटेज में तो तीन सौ पैंतालीस परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। तो आप देख सकते हो दोस्तों कितना शानदार यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों, बिजनेस हो रहा है, ठीक है। जो डीजल और कार वाले आप बोल सकते हो जो गाड़ी है वो तो नॉर्मल तरीके पे बिक रही है, ठीक है, लेकिन जो क्रेज़ बढ़ रहा है धीरे धीरे इलेक्ट्रिक व्हीकल गाड़ियों का, वो बहुत अच्छा हमें देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा हमें परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है TATA MOTORS के तरफ से। अब इसका परफॉर्मेंस मंडे को किस प्रकार से होगा, ठीक है, ये तो मार्केट के ऊपर है। क्या सेलर्स को पता पसंद आएगी ये चीज़, क्या बायर्स को पसंद आएगी, क्या रिटेल इन्वेस्टर को पसंद आएगी? क्योंकि सेलर्स मतलब जो सेलर है या इंट्राडे ट्रेडर्स है वो तो एक ही पॉइंट लेके बैठते हैं। अगर TATA MOTORS अच्छा गैप अप ओपनिंग लेता है मंडे को, ठीक है, वहाँ से वो शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे और स्टॉक को ऑन the move गिरा देंगे। जो यहाँ पर स्टॉप लॉस लेके बैठेगा वो ट्रिगर करके बाहर हो जाएगा मार्केट से। ये एक रिटेल इन्वेस्टर की सोच रहती है कि छोटा सा भी लॉस दिखे हम एग्जिट कर देंगे, क्योंकि दोस्तों उनको समझाने वाला उस समय कोई नहीं रहता है। तो मैं यही बोलूँगा जिन्होंने इन्वेस्टमेंट करके रखा है, ठीक है, वो इस बिजनेस को देख के तो पोजीशन को होल्ड करे, कंटिन्यू करे। लेकिन जो नया ट्रेडर इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, फ्रेश एंट्री लेना चाहता है, उससे तो मैं यही बोलूँगा कि वो अपनी प्लानिंग को थोड़ी आगे लेके चले, क्वार्टर थर्ड के नंबर तक वो कैसे देखने को मिल रहे हैं ये सबसे देखिए अभी तो बिजनेस में बोल रहा हूँ बहुत अच्छा है, एक हज़ार एक परसेंट आप बोल सकते हो अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन, लेकिन अगर देखो इसमें प्रॉफिट और लॉस कैसा हो रहा है ये हमें देखना पड़ेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट हो चुका है। और इसी के बेस पे हम देखते हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका क्या परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। TATA MOTORS का अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन का परफॉर्मेंस देखें तो लगभग ढाई परसेंट की तेजी देखने को हमें मिल रही है। स्टॉक ओपन हुआ था, प्रीवियस क्लोज था चार सौ सत्तर रुपये चालीस पैसे, ये ओपन हुआ था चार सौ बहत्तर रुपये सत्तर पैसे, हाई लगाया चार सौ तिरासी रुपये साठ पैसे और लो लगाया चार सौ इकहत्तर रुपये पचास पैसे, मतलब एक हायर लेवल पे ये क्लोज हुआ है। आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न कितना अच्छा देखने को हमें मिल रहा है। अब आपको तो पता ही है कि इसने रिटर्न कैसा दिया। स्टॉक पचहत्तर रुपये का था, जब से हमने आप लोगों को अपडेट किया है दोस्तों कि TATA MOTORS पे आप फोकस करके रख सकते हो, अपना टेक्निकल व्यू का जो एनालिसिस है उसको अपडेट करके रख सकते हो। क्यों? क्योंकि इसका मोमेंटम जिस प्रकार से इलेक्ट्रिक व्हीकल के पीछे बढ़ा है वो आगे भी फ्यूचर में बढ़ते देखने को हमें मिलेगा। ठीक है, तो जरूर अभी भी मैं यही बोलूँगा कि TATA MOTORS पे फोकस बनाए रखे, इसको वॉच लिस्ट में पहले नंबर पर रखे, क्योंकि जब डेली बेसिस पे मोमेंटम को कैप्चर करोगे ना तो आपको हर चीज़ अपडेट रहेगी ना, तो जब इन्वेस्टमेंट करने जाओगे ना तो उस समय आपको परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। तो इस चीज़ को संभाल के रखिएगा दोस्तों, सोच के रखिएगा और कैसा इन्वेस्टमेंट करना ये भी पूरी प्लानिंग तैयार रखिएगा। कभी भी आपको मौका मिल सकता है और उसके भी आप पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो ये था अपडेट। ये अपडेट अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।